तो आज Photoshop Tutorials For Beginners की क्लास फोर में हम बात करेंगे Brushes की। तो Photoshop में अगर हम Brushes की बात करें तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टूल है। Brushes नॉर्मली जैसे आप पेंट Brushes की बात करते हैं, पेंट Brushes अलग अलग तरह के हो सकते हैं, उसी तरह से Photoshop में भी आप Brushes का अलग अलग तरह से यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए ये जो लेफ्ट साइड पे आपको आइकन दिख रहा है ये है आपका ब्रश टूल। अगर आप इसका शॉर्टकट देखें तो वो है बी। तो अगर आप बी पे क्लिक करेंगे तब भी ये ब्रश टूल आपका जो है वो सिलेक्ट हो जाएगा। तो अब देखते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे ब्रश टूल पे क्लिक किया तो इसकी जो सेटिंग्स हैं वो टॉप पे मुझे दिख जाती हैं। और यहाँ पे ये जो अब 86 लिखा हुआ है, अगर मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो इस ब्रश की सेटिंग्स जो हैं वो निकल आती हैं। अब देखिए ये जो बार आपको दिख रही है नीचे, यहाँ पे आप अलग-अलग तरह के Brushes जो हैं वो चूज़ कर सकते हैं। उन Brushes के स्ट्रोक्स जो हैं अलग-अलग तरह के, जैसे ये सेकंड ब्रश की अगर मैं बात करूँ तो ये बिल्कुल ही हार्ड ब्रश होगा, और अगर ये ऊपर वाले की बात करूँ तो ये सॉफ्ट ब्रश होगा। तो आप इनको इनकी प्रॉपर्टीज़ के अकॉर्डिंग चूज़ कर सकते हैं। अब अगर मान लीजिए आपको ब्रश को छोटा या बड़ा करना है या उसका जो हार्डनेस है उसको कम या ज़्यादा करना है, तो देखिए यहाँ पे साइज़ और हार्डनेस के ऑप्शन हमें दिए हुए हैं। तो साइज़ को अगर आप बढ़ा दें या कम कर दें तो यहाँ से आप साइज़ चेंज कर सकते हैं, और यहाँ से जो सेकंड ऑप्शन है यहाँ से हार्डनेस को चेंज कर सकते हैं। तो मान लीजिए ये हार्डनेस मैंने ज़ीरो पे रखी है, साइज़ मैंने 86 पे रखा है। अब इस पर हम चला के देखते हैं इस ब्रश को। तो देखिए ब्रश का जो कलर होगा वो वही होगा जो आपका फोरग्राउंड कलर होगा। तो फोरग्राउंड में आपको देखिए ये डार्क रेड कलर है, तो देखिए अगर मैं इसको चलाता हूँ तो ये डार्क रेड कलर आपका चलेगा। अब अगर मैं कोई और ब्रश जो है वो सिलेक्ट करता हूँ, मान लीजिए मैं सेकंड ब्रश सेलेक्ट कर लेता हूँ हार्ड राउंड, तो अब मैं अगर चलाऊँगा तो देखिए ये कुछ इस तरह का इफेक्ट देगा। अगर मैं फोरग्राउंड कलर को चेंज कर दूँ, मान लीजिए मैं ऐसे ग्रीन में चेंज कर देता हूँ, तो ये आपका कुछ इस तरह से चलेगा। तो इस तरह से और भी अलग-अलग तरह के ऑप्शंस हैं जो आप इन Brushes में चूज़ कर सकते हैं। तो कुछ और Brushes भी देख लेते हैं। जैसे ये देखिए ड्राई मीडिया दिया हुआ है, आ, तो इसमें से कोई स्पेशल ब्रश जो है वो हम चूज़ करके देखते हैं। तो मान लीजिए हम ये जो लिखा हुआ है काइली रियल वेल्स, इसको सिलेक्ट करते हैं और मैं इससे कुछ भी बनाने की कोशिश करता हूँ। तो देखिए ये कुछ अलग सा इफेक्ट देगा आपको। और अगर मैं इसकी जो हार्डनेस है, हार्डनेस तो इसको पहले पहले से प्री डिफाइंड है, अगर इसका साइज़ जो है वो चेंज करना चाहूँ तो मैं अगर इसका साइज़ बढ़ाता हूँ तो अब ये आपको कुछ इस तरह से जो है वो इफेक्ट देगा, जैसे कोई वाटर कलर होता है उस तरह से।
तो इस तरह से आप अलग अलग Brushes जो हैं वो चूज़ कर सकते हैं। अब इन Brushes में आपको जैसे यहाँ पे दोनों चीज़ देखनी है कि इसकी टिप जो है वो किस तरह की दिखेगी, इसका स्ट्रोक किस तरह का दिखेगा। अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं तो ये यहाँ पे सेटिंग का ऑप्शन है, यहाँ पे जाइए और यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है brush name, brush stroke, brush tip. तो अगर मैं किसी को अनसेलेक्ट कर दूं, जैसे मैं ब्रश स्ट्रोक को अनसेलेक्ट कर दूं, तो ये इसके स्ट्रोक को दिखाना बंद कर देगा। तो क्योंकि मैं सारा कुछ देखना चाह रहा था, ब्रश का नाम भी देखना चाह रहा था, तो ये ब्रश का नाम है, उसका टिप किस तरह का होगा, ये जहाँ पे जैसे हंड्रेड और वन ट्वेंटी सेवन लिखा है, ये इसका टिप दिखा रहा है। और ब्रश स्ट्रोक कि जब मैं इससे कुछ लिखूंगा तो वो किस तरह से दिखेगा, तो मुझे इस ब्रश स्ट्रोक में दिखा रहा है। तो इस तरह से आप इसके ऑप्शंस को सिलेक्ट या अनसेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पे show search bar, show recent brushes, तो ये भी आप सेलेक्ट या अनसेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे सर्च बार दिखा रहा है, मेरे जो रिसेंट Brushes हैं जो मैंने यूज़ किए हैं वो दिखा रहा है। अब ये जो है आपके इनबिल्ट Brushes हैं, आप अगर चाहें तो कुछ Brushes को इंपोर्ट भी कर सकते हैं। अगर आप नेट पे सर्च करेंगे आपको काफ़ी सारे जो हैं फ्री Brushes मिल जाएंगे Photoshop के लिए, उसकी एक फ़ाइल होगी ब्रश की अलग से। अगर आप उनको इंपोर्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए इंपोर्ट Brushes का ऑप्शन है, इस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपसे ये एक फ़ाइल मांगेगा, तो जहाँ पे भी आपकी फ़ाइल होगी उस पर आप सेलेक्ट करेंगे तो वो Brushes के ऑप्शंस जो होंगे वो यहाँ पे आ जाएंगे। जैसे मैंने कुछ Brushes जो हैं वो इंपोर्ट किए हुए हैं, जैसे यह देखिए स्पेशल इफेक्ट ब्रश लिखा हुआ है, तो ये मैंने कुछ Brushes जो थे वो इंपोर्ट किए हुए थे। तो इस तरह से आप Brushes को इंपोर्ट भी कर सकते हैं। तो अब देखते हैं इसके और ऑप्शंस। पहले मैं जो बेसिक वाला ब्रश है हमारा उसको सिलेक्ट कर लेता हूँ और ये जो है इनको अनडू कर लेता हूँ। अब यहाँ से सिलेक्ट करने के बाद देखिए ये हार्डनेस जो है मैं इसको कम ज़्यादा कर सकता हूँ। मैंने आपको ये ऑलरेडी बता दिया हुआ है, तो इसका साइज़ मैं तो कम करता हूँ। देखिए ये इस तरह से कुछ मेरा ब्रश का स्ट्रोक आ रहा है। अब अगर मान लीजिए मुझे ब्रश का साइज़ छोटा या बड़ा करना है किसी कीवर्ड से या किसी शॉर्टकट से, तो उसके लिए P के आगे जो स्क्वायर ब्रैकेट होती है आपके कीबोर्ड पे, उनको प्रेस करके अगर आप लेफ़्ट वाली जो ब्रैकेट है उस पर क्लिक करते हैं तो ब्रश आपका छोटा होता है, और अगर राइट पे क्लिक करते हैं तो ब्रश आपका बड़ा होता जाता है। तो ये कुछ शॉर्टकट है जिससे आप ब्रश को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। उसके बाद कुछ ऑप्शंस देखते हैं। ये देखिए ये ऊपर कुछ ऑप्शंस लिखे हुए हैं, इसमें जो इंपॉर्टेंट ऑप्शन है वो है आपका फ्लो। अब फ्लो क्या करता है कि जैसे मान लीजिए आपका जो ब्रश है उस वो हमें ये बताता है कि ब्रश जो है वहाँ पे जो इंक होगी जिस जिससे आप यहाँ पे लिखेंगे वो कितने फ्लो में गिरेगी यहाँ पे। जैसे मान लीजिए एक एग्जांपल ले लेते हैं एक टैप का, कि अगर इसका फ्लो हंड्रेड परसेंट है तो आपका जो टैप है वो पूरा खुला हुआ है। अगर इसके फ्लो को मैं कम कर दूं, जैसे मान लीजिए मैं फाइव परसेंट पे कर देता हूँ, तो देखिए ये जो बहुत ही हल्का सा कलर जो है वो मुझे देगा। देखिए बड़ा हल्का सा कलर जो है ये मुझे देगा। तो फ्लो से आप कलर की जो डेंसिटी है उसको कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो ये होता है फ्लो का काम।
इसके अलावा आप अलग अलग ऑप्शंस जो हैं इन Brushes में वो सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप ब्रश का जो साइज़ है, एक तो है कि साइज़ को कम या ज़्यादा करना, अगर उसके टिप को आप चेंज करना चाहते हैं तो ये जो आपको सर्कल दिख रहा है यहाँ पे, आप इसको चेंज करके उसका टिप जो है उसको भी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। जैसे सपोज़ अगर मैं इस, ये जो सर्कल दिख रहा है इसको थोड़ा इस तरह से घुमा दूँ तो देखिए आपका जो ब्रश है वो कुछ इस तरह से दिखेगा और इस तरह से पेंट करेगा। तो ये हैं Brushes के कुछ ऑप्शंस। इसके अलावा भी कुछ ऑप्शंस हैं जिनको आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे आपको ये कस्टम में यहाँ पे लिखा हुआ है dry, dry, light load, moist. जैसे यहाँ इनको सेलेक्ट करके जो आपके ब्रश के इफ़ेक्ट्स हैं वो चेंज होते जाएंगे। कि अगर आपका ब्रश आप दिखाना चाहते हैं कि थोड़ा ड्राई ब्रश है या फिर थोड़ा वेट ब्रश है, तो ये जो उसकी लुक एंड फील है उसको चेंज करने के लिए आप यहाँ से सिलेक्शन कर सकते हैं। तो ये आपको अलग अलग तरह से इफेक्ट देगा। जैसे अगर मैं वेरी वेट करता हूँ तो अगर ये जो इफेक्ट है वो इस वाले से अलग होगा। तो इस तरह से आप Brushes के जो इफ़ेक्ट्स हैं उनको चेंज कर सकते हैं। अब आप अगर चाहें तो कुछ अपने कस्टम Brushes भी बना सकते हैं। कस्टम Brushes से मेरा कस्टम Brushes से मेरा कहने का मतलब, मान लीजिए कोई इमेज या कोई पीएनजी आपने रखी हुई है, जैसे मान लीजिए किसी में कोई फ्लावर है या फिर कोई एनिमल है या कुछ है, और आप बहुत सारे एनिमल्स को पेंट करना चाह रहे हैं एक जगह पे या कुछ और इफेक्ट देना चाह रहे हैं, तो आप किसी इमेज को ब्रश भी बना सकते हैं। वो करने के लिए मैंने यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने एक फ्लावर लिया हुआ है। अब इस फ्लावर को अगर मैं कन्वर्ट करना चाहूँ किसी ब्रश में, तो मैं इस फ्लावर को सिंपली इस marquee tool से सिलेक्ट करूँगा, उसके बाद एडिट पे जाऊँगा और यहाँ पे डिफाइन ब्रश प्रीसेट लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे अपने ब्रश को एक नाम दे दूँगा। तो क्योंकि मैंने ऑलरेडी किया हुआ है तो इस ब्रश, इस फ्लावर को मैंने ब्रश बना लिया है। अब अगर मैं इस फ्लावर को सिलेक्ट करता हूँ, जैसे ये देखिए ये फ्लावर बन गया है यहाँ पे, मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, इसका साइज़ थोड़ा सा कम कर रहा हूँ, तो ये हो गया इसका साइज़। अब ये ग्रीन कलर में है, तो जैसे ही मैं यहाँ पे, ये देखिए मैं यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ तो ये एक फ्लावर बन जाएगा। तो इस तरह से आप इमेजेस को भी ब्रश की तरह यूज़ कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं, जैसे अगर मान लीजिए कोई आप ग्रास बनाना चाहते हैं, वैसे ग्रास वाले ये जो Brushes हैं ये आपको मिल भी जाएंगे नेट पे, पर अगर आप कोई एक कस्टम इमेज को आप ब्रश की तरह यूज़ करना चाह रहे हैं जिसको आप बार बार अपनी इमेजेस में यूज़ करते हैं, तो आप इस तरह से अपना भी ब्रश बना सकते हैं। तो ये था कि किस तरह से आप Brushes पे काम कर सकते हैं और किस तरह से अपना कस्टम ब्रश बना सकते हैं। Brushes के बारे में और भी बड़ी सारी डिटेल्स जो हैं वो हम नेक्स्ट वीडियोस में उसकी बात करेंगे। आज के लिए इतना ही। तो मुझे लगता है आपको समझ में आया होगा कि Brushes जो हैं वो क्या काम करते हैं, उसके ऑप्शंस क्या हैं, उसकी किस तरह से हम डेंसिटी को कम ज़्यादा कर सकते हैं या साइज़ को कम ज़्यादा कर सकते हैं, और किस तरह से हम कस्टम Brushes को बना सकते हैं। इसी तरह की और वीडियोस देखने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब करिए A S notes. Thank you.